गुड इवनिंग प्यारे बच्चों, prarambh class में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि पिछली कक्षा में हमने part of speech पढ़ा था और part of speech के अंतर्गत हमने नाउन के बारे में पढ़ा था कि नाउन किसे कहते हैं। आज हम उसी के आगे कंटिन्यू करते हैं। आज हम जो पढ़ेंगे कि नाउन के प्रकार या kinds of nouns, संज्ञा कितने प्रकार की होती है और प्रत्येक संज्ञा के बारे में हम लोग पढ़ते हैं। यदि आप पिछली कक्षा नहीं पढ़े हैं तो आप उसको अवश्य उस वीडियो को देखें, तभी ये कक्षा आपको समझ में आएगा, क्योंकि उसमें हमने बताया नाउन की परिभाषा हमने उसी कक्षा में बताया था। तो हम लोग देर न करते हुए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आता है नाउन किसे कहते हैं। तो हमने बताया था किसी व्यक्ति, स्थान, वस्तु आदि के नाम को प्रकट करने वाले शब्द को नाउन कहते हैं। ये नाउन is the noun कि नाउन कितने प्रकार का होता है। देखिए नाउन वैसे मूलतः पांच प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं? पांच प्रकार के नाउन होते हैं। कौन कौन होते हैं? सबसे पहला जो नाउन होता है होता है प्रॉपर नाउन, common noun, इसके बाद होता है कलेक्टिव नाउन, मटेरियल नाउन और एब्स्ट्रैक्ट नाउन। माने जब व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा, इसके बाद समूहवाचक संज्ञा, पदार्थवाचक संज्ञा और भाववाचक संज्ञा, यही पांच नाउन होते हैं। इन्हीं नाउन को हमें पढ़ना होता है। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले जो हमारा नाउन है वो हमारा नाउन है प्रॉपर नाउन, या इसी को हम लोग कहते हैं व्यक्तिवाचक संज्ञा। अच्छा, व्यक्तिवाचक संज्ञा क्या है? व्यक्तिवाचक संज्ञा क्या है? किसी व्यक्ति, वस्तु या विशेष स्थान को प्रकट करने वाला शब्द। क्या होता है? किसी व्यक्ति विशेष, स्थान विशेष या वर्ग विशेष को प्रकट करने वाला शब्द ही क्या कहलाता है? आपका होता है व्यक्तिवाचक संज्ञा। और व्यक्तिवाचक संज्ञा की यह विशेषता होती है कि जहां भी व्यक्तिवाचक संज्ञा होता है उसका पहला जो अक्षर होता है अंग्रेजी के कैपिटल अक्षर में लिखा जाता है। जैसे इसमें क्या हो गया? Ram, Sita, India, Lucknow, Ganga, Himalaya, America, Bhutan, ठीक, मुकेश, हाँ, ये सब जो है जिसका नाम हुआ, किसी का कोई स्थान हुआ, कोई चर्चित व्यक्ति हुआ या कोई चर्चित स्थान हुआ, पहाड़ों के नाम, नदियों के नाम, देशों के नाम, उनकी राजधानियों के नाम, ये जो होते हैं सब क्या होते हैं? सब व्यक्तिवाचक संज्ञा होते हैं। फिर समझ लीजिए कि किसी व्यक्ति विशेष, स्थान विशेष या वस्तु विशेष के नाम को हम व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं, या ऐसे कह सकते हैं जो किसी का जो नाम होता है। जैसे मेरा नाम सुनील, सुनीता, पुनीता, हिमालय, रॉकी, ठीक, अमेरिका, स्विट्जरलैंड, ये सब जो नाम है ये आप व्यक्तिवाचक संज्ञा है। या आप इसको ऐसे पहचान सकते हो, यदि कहीं भी कोई सेंटेंस लिखा गया है उसका पहला अक्षर जिस, जिस भी शब्द का पहला अक्षर कैपिटल लिखा गया है तो वो क्या होता है? व्यक्तिवाचक संज्ञा होता है। हमने क्या बताया कि पहला अक्षर क्या होना चाहिए? कैपिटल होता है, इसकी यही परिभाषा होता है, पहला अक्षर का कैपिटल होता है वही क्या होता है? व्यक्तिवाचक संज्ञा होता है। अच्छा, अगला क्या है? अगला है common noun, इसी को कहते हैं जातिवाचक संज्ञा। इसको समझते हैं किसी वस्तु, व्यक्ति, स्थान के वर्ग का बोध कराता है, अर्थात किसी व्यक्ति, वस्तु या स्थान के जाति का बोध कराता है। जात में हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई नहीं, ये बात तो धर्म है, ये नहीं याद हो। इसके बारे किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान या का वर्ग या उसकी जाति का बोध कराता है। जैसे मैन, मनुष्य एक जाति है, बच्चों, मनुष्य क्या है? एक जाति है। बॉय, लड़का एक जाति है। उमर, राम, श्याम, सुंदर, मुंदर जो सब होते हैं, ये सब बच्चों के अंदर आता है। इसी प्रकार सिटी, सिटी एक जात है। किसके आते हैं? शहर। अब इस शहर में जितने भी शहर आते हैं वो सब इसके अंतर्गत आते हैं, तो सिटी भी एक जाति है। बुक, किताब, किताब भी एक वर्ग है। और इसके अंदर क्या सारी किताबें आती हैं, हिंदी, गणित, भूगोल, विज्ञान, ग्रामर, हिम, जो क्या कहते हैं, संविधान, रामायण, महाभारत, कुरान शरीफ, ये सब जो होते हैं, जितने भी किताबें आती हैं, चाहे जो किताब होगी, जो भी किताब होगी, वो किताब का एक जाति है। उसका चाहे हिंदी हो, चाहे गणित हो, चाहे इतिहास हो, चाहे भूगोल हो, चाहे ग्रामर हो, ये सब क्या है, ये किताब के अंतर्गत इनको रखा जाता है। अगला क्या है? पेन, कलम। अब कलम, कलम भी एक विशेष प्रकार का क्या, एक वर्ग होता है। इसमें कोई चाहे फाउंटेन पेन हो, स्केच हो, जो भी हो, इसके अंदर क्या है, एक जाति। इस प्रकार काऊ, गाय, गाय भी एक जाति है, वर्ग है। अब इसमें काली गाय, सफेद गाय, भूरी गाय, ठीक, ये सब क्या है, ये सब गायों का एक जाति है। तो कहने का मतलब जब किसी शब्द से उस किसी वर्ग, किसी, क्या कहते हैं, व्यक्ति, वस्तु या स्थान के जाति का बोध होता है, ऐसे संज्ञा को हम common noun कहते हैं। अगला है कलेक्टिव Noun। कलेक्टिव मीन होता है समूह। क्या होता है? समूहवाचक संज्ञा। इससे आप समझ गए होंगे कि समूहवाचक क्या होगा, किसी वस्तुओं का समूह, किसी वस्तुओं का समूह, किसी जंतुओं का समूह, किसी का भी समूह जो होता है वो क्या होता है, समूहवाचक संज्ञा के अंतर्गत रखा जाता है। क्या है? व्यक्ति या वस्तुओं के समूह का बोध होता है। ऐसा संज्ञा जिसे व्यक्ति या वस्तुओं के समूह का बोध होता है, ऐसे संज्ञा को हम व्यक्ति क्या कहते हैं, समूहवाचक संज्ञा कहते हैं, या इसी को हम कलेक्टिव Noun कहते हैं। जैसे bunch, bunch, flock, herd. Bunch means होता है, देखिए हमने क्या लिखा, ये बंच ऑफ ग्रेप्स, ये बंच ऑफ ग्रेप्स माने क्या हुआ, अंगूरों का गुच्छा। यहां देखिए ए फ्लॉक, आपसे फ्लॉक मीन झुंड होता है, भेड़ों का झुंड। ए हर्ड, हर्ड मीन्स भी झुंड, झुंड होता है। ए हर्ड ऑफ कैटल, जानवरों का झुंड। देखिए भेड़ों के झुंड के लिए फ्लॉक और पशुओं के झुंड के लिए हर्ड। तो किसी भी समूह, वस्तुओं के समूह, व्यक्तियों के समूह का जो, जो संज्ञा बोध कराता है उसे क्या कहते हैं हम, कलेक्टिव Noun कहते हैं। अगला है मटेरियल Noun, या इसी को कहा जाता है पदार्थवाचक संज्ञा। इसको भी आप समझ गए होंगे कि पदार्थवाचक संज्ञा मतलब जिसमें पदार्थों का बोध हो, जैसे सोना, चांदी, लोहा, ठीक, जो है सैंड, बालू, पानी, ठीक, जितने भी पदार्थ होते हैं, जल भी पदार्थ है, गैस भी पदार्थ है, इन सबको जो Noun व्यक्त करता है उसे हम मटेरियल Noun कहते हैं, कहते हैं। इसको समझ गए होंगे कि ऐसा Noun जिसके, या ऐसा संज्ञा जिसके द्वारा किसी पदार्थ या हमने क्या बताया, तत्व का बोध होता है, ऐसे संज्ञा को हम पदार्थवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे देखा हमने क्या, गोल्ड सोना हो गया, चांदी हो गया, आयरन हो गया, water, sand, copper, zinc, phosphate, ठीक, ये सब जो है क्या है, पदार्थ या तत्वों के समूह तत्व है, इन्हीं को कहा जाता है पदार्थवाचक संज्ञा। आखिरी हमारा है एब्स्ट्रैक्ट नाउन, माने भाववाचक संज्ञा। कहने का मतलब किसी, जब किसी संज्ञा से किसी वस्तु या व्यक्ति की विशेषता, गुण, अवस्था, स्थिति, कार्य आदि का भाव प्रकट होता हो तो ऐसे भाववाचक संज्ञा कहते हैं। यहां समझना बहुत जरूरी है क्योंकि अक्सर हम लोग इसी में फंसते हैं भाववाचक संज्ञा में कि कौन सा भाव है। हमें क्या था, किसी विशेषता, किसी की विशेषता, किसी का गुण, किसी की अवस्था, स्थिति, कार्य आदि का जो भाव प्रकट होता है उसे भाववाचक संज्ञा कहा जाता है। जैसे क्या है, गुड, गुडनेस, इविल बुरा, ये अच्छाई, इविल बुराई, बॉयहुड बच्चा, चाइल्ड बच्चा, ये भी चाइल्ड बच्चा, यूथ नवयुवक, लाफ्टर हंसी, फ्लाइट उड़ना या जहाज, मर्डर हत्या, क्या हुआ हत्या, यूथ मर्डर। किसी भी वस्तु या व्यक्ति की अगर भाव प्रकट करे, कोई शब्द भाव प्रकट करे तो उसे भाववाचक संज्ञा कहा जाता। तो ये पांच नाउन के भेद हैं, इसको चाहे भेद मान लीजिए चाहे इसको प्रकार मान लीजिए। कौन कौन, प्रॉपर नाउन, व्यक्तिवाचक संज्ञा, किसी वस्तु की व्यक्ति जात, व्यक्ति स्थान विशेष के नाम को व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। अगला है common noun, जातिवाचक संज्ञा, किसी भी व्यक्ति वस्तु आदि की जाति प्रकट हो तो जातिवाचक संज्ञा हो गया। अगला है कलेक्टिव नाउन, समूहवाचक संज्ञा, समूहों का बोध कराता है। इसके बाद है मटेरियल नाउन, पदार्थ संज्ञा, पदार्थों का बोध करवाता है। अगला है एब्स्ट्रैक्ट नाउन, भाव संज्ञा, किसी भी का भाव, जिस सबसे भाव प्रकट होता है या जिस संज्ञा से किसी का भाव प्रकट होता है उसे भाववाचक संज्ञा कहा जाता है। आज के, आज जो हमने जितना पढ़ा, अगली क्लास में हम क्या पढ़ेंगे, जेंडर। इसी वक्त क्योंकि ये भी नाउन के अंतर्गत आता है, जेंडर पढ़ेंगे। इसके बाद क्या पढ़ेंगे हम, नंबर पढ़ेंगे। दो चीज पढ़ेंगे, जेंडर और नंबर, लिंग और वचन। तो अगली क्लास में पुनः हम मिलते हैं जेंडर और नंबर के साथ। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।